जी welcome है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology पे। आज 23 दिसंबर को UP Police Vacancy का नोटिफिकेशन आउट हुआ है, जिसमें टोटल पोस्ट जो है वो है 60,244। ठीक है, ये सिविल पुलिस की वैकेंसी है यानी कांस्टेबल की वैकेंसी है। और इसमें जो टोटल है इसमें S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस सभी की है वैकेंसी। और टोटल पोस्ट है लड़की और लड़के सभी के लिए 60,244 है। इसमें बात करेंगे कि O LEVEL कोर्स की भी इसमें जिक्र आया है कि O LEVEL कोर्स जिनके पास होगा उनको प्रेफरेंस मिलेगी, तो क्या चक्कर है, जिनके पास O LEVEL का सर्टिफिकेट नहीं है क्या वो इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे, और अगर O LEVEL का सर्टिफिकेट है तो उनको क्या फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, देखिए O LEVEL एक ऐसा कोर्स है जिसकी कहीं ना कहीं डिमांड पड़ जाती है, कहीं ना कहीं इसकी रिक्वायरमेंट हो जाती है, इसलिए ये कोर्स आपको कर लेना चाहिए। अगर आपने ट्वेल्थ पास कर ली है तो ट्वेल्थ के बाद इस कोर्स को कर सकते हैं, एक साल का कंप्यूटर का कोर्स है। ठीक है, बहुत सी वैकेंसियों में O LEVEL मांगा जाता है, लेकिन UP Police की वैकेंसी में कंपलसरी नहीं है। आपका जो O LEVEL है ये कंपलसरी नहीं है, इसमें प्रेफरेंस दी जाएगी बस। प्रेफरेंस का क्या मतलब है, देखिए यहाँ पर मिल देखेंगे आप, अन्य बातों के समान होने पर ऐसे अभ्यर्थी को अधिमान प्रेफरेंस दिया जाएगा जिसने D D O E A C C N I E L I T, यहाँ पर N I E L T लिख दिया जो कि गलत है, यहाँ पर इनको लिखना था N I E L I T. ठीक है, जिसकी full form national electronic information national institute of electronic and information technology होती है। और यहाँ पर O LEVEL स्तर यानी O LEVEL प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो उनको प्रेफरेंस दी जाएगी। प्रेफरेंस कैसे दी जाएगी, यानी अगर आपके पास O LEVEL का सर्टिफिकेट है और UP Police की जो मेरिट है मान लीजिए वो गई है 217 पे, ठीक है, O LEVEL की जो मेरिट है फाइनल 217 पे गई है और 217 पे 5 बच्चे हैं, ठीक है, या 217 पे 2 बच्चे आ रहे हैं जिनके 217 217 नंबर हैं, तो ऐसे में किस बच्चे को प्रेफरेंस दी जाएगी, किस बच्चे को लिया जाएगा, तो वहाँ पे उस बच्चे को लिया जाएगा जिसके पास O LEVEL का सर्टिफिकेट होगा, उस बच्चे को लिया जाएगा। हालांकि दूसरे बच्चे के भी 217 नंबर हैं लेकिन उसके पास O LEVEL सर्टिफिकेट नहीं है, इसलिए उसको नहीं लिया जाएगा, उसको प्रेफरेंस दी जाएगी जिसके पास O LEVEL का सर्टिफिकेट होगा। और यहाँ पर लिखा हुआ है नीचे दूसरे नंबर पर, प्रादेशिक सेना में न्यूनतम 2 वर्ष की अवधि तक की सेवा की हो या तो आपने, या आपके पास एनसीसी का लेवल बी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, एनसीसी अगर आपके पास है तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। इसलिए O LEVEL एक अच्छा कोर्स माना जाता है। और UP Police में ही नहीं, यहाँ पर तो ये कंपलसरी नहीं है, बहुत सी वैकेंसियों में कंपलसरी कर दिया गया है O LEVEL कोर्स, इसीलिए O LEVEL कोर्स आप ज़रूर कर लें अगर आपने नहीं किया है तो। यहाँ पे तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे तो कंपलसरी नहीं है, लेकिन यहाँ पर भी प्रेफरेंस का मामला है, प्रेफरेंस मिल जाएगी अगर आपके पास O LEVEL का सर्टिफिकेट होगा तो। आज ये जो है नोटिफिकेशन आया है, इसमें अगर आप देखते हैं अनारक्षित 24,102 वैकेंसी है, ई डब्ल्यू एस के लिए 6,024 है, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओ बी सी के लिए जो है 16,264 वैकेंसी है, और अनुसूचित जाति के लिए 12,650 और अनुसूचित जनजाति के लिए 1,204 सबसे ज़्यादा है आपकी जनरल के लिए, और उसके बाद जो सबसे ज़्यादा है वो आपकी हैं ओ बी सी के लिए 16,264 वैकेंसी है ओ बी सी के लिए। ठीक है, इसमें जो फॉर्म कौन कौन अप्लाई कर पाएगा, 12वीं पास कोई भी बच्चा इसमें अप्लाई कर पाएगा, और लड़का हो या लड़की, बारहवीं पास बस आपको होना चाहिए, ठीक है। फॉर्म कब से अप्लाई होंगे? फॉर्म की अगर मैं आपको देखिए डेट बताऊं तो 27 तारीख से इसके फॉर्म शुरू हो जाएंगे। 27 तारीख से आप अपना फॉर्म फिल कर पाएंगे, 27 दिसंबर से। और फॉर्म फिल कब तक होंगे? फॉर्म फिल की जो लास्ट डेट है वो है आपकी 16 जनवरी 2024। 16 जनवरी 2024 तक कोई भी बच्चा फॉर्म अप्लाई कर पाएगा, उससे पहले पहले जरूर कर लीजिएगा। 27 यानी दिसंबर दिसंबर में कर लेना आप, 27, 28, 29 को, क्योंकि बाद में जो है साइट बहुत बिजी हो जाएगी, आप फॉर्म अप्लाई कर ही नहीं पाएंगे और डेट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी इसके बारे में कहा नहीं जा सकता। फॉर्म की फ़ीस चार सौ रुपये है, चार सौ रुपये लिए जाएंगे फॉर्म अप्लाई करने के लिए, ठीक है ना, ये आपको पता होना चाहिए। और जो इम्पोर्टेंट बात है वो आपको बता दूं एज के लिए कि एज कितनी होनी चाहिए इसमें। अगर आपकी एज एक सात दो हज़ार तेईस को अट्ठारह वर्ष आपने पूरी कर ली है और आप इसको फिर इसमें आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। आपकी 2 जुलाई 2001 से आप पहले पैदा नहीं होने चाहिए। 2 जुलाई ये जनरल के लिए है, 2 जुलाई 2001 से पहले आपका जन्म नहीं होना चाहिए, 1 जुलाई को भी नहीं लिया जाएगा। और एक जुलाई दो हज़ार, एक जुलाई 2005 के बाद आपका जन्म नहीं होना चाहिए, यानी 2 जुलाई 2001 से पहले और 1 जुलाई 2005 के बाद इसमें ऐसा यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। 2001 और 2005 के बाद का बच्चा नहीं लिया जाएगा, ठीक है। आपका जन्म 2006 में हुआ है, आपको नहीं लेंगे। आपका जन्म 2000 में हुआ है तो आपका नहीं लेंगे यहाँ पर, ठीक है। 2001 से यहाँ पर देखिए, अर्थात अभ्यर्थी का जन्म 2 जुलाई 2001 से पहले तथा 1 जुलाई 2005 के बाद का नहीं होना चाहिए, ये यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है। और महिलाओं के लिए ये यहाँ पर ये लिखा हुआ है, छूट भी मिलती है इसमें ओबीसी वालों को और एससी एसटी वालों को 5 साल की छूट भी मिलती है, तो इसमें आपको छूट भी मिल जाएंगी। आज ये नोटिफिकेशन आया है, इसलिए जिन बच्चों का सपना है यूपी पुलिस में लगने का, उनके लिए बहुत ही अच्छा अवसर है। और इतनी वैकेंसी पहली बार यूपी पुलिस में आई है, पिछली बार उनचास हज़ार आई थी, इस बार साठ हज़ार आई हैं और ये सिविल पुलिस की है, कांस्टेबल की। तो आप इसमें ज़रूर फॉर्म अप्लाई करिए, चार सौ रुपये फीस है और आपकी अगर जॉब लग जाती है तो बहुत अच्छा है। सरकारी नौकरी आप सभी जानते हैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गई है लोगों के लिए। जैसे मानते हैं कि सर सरकारी नौकरी ही चाहिए बस और कुछ नहीं चाहिए, बहुत से लोग तैयारी करते हैं। कम से कम इसमें तीस लाख के करीब फॉर्म भी आएंगे, तीस लाख फॉर्म आएंगे कम से कम इस बार इसमें। तो इसलिए मेहनत तो आपको देखिए बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी अगर आप इसको लेना चाहते हैं, इसमें आप अपना नंबर लाना चाहते हैं, ठीक है। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास भी सबसे पहले पहुंचे। हम O LEVEL की कोचिंग देते हैं बच्चों को, O LEVEL जो करना चाहते हैं हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप अन्य कोई कोर्स कर रहे हैं या कंपटीशन की भी तैयारी कर रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।